आज हम आपके लिए लेकर आए हैं इंडिया की popular model and actress दिपानिता शर्मा की biography तो आएए जानते हैं उनकी life से जुड़ी कुछ खास बात हैं दिपानिता शर्मा एक इंडियन फिल्म और टेलिविजन एक्ट्रेस हैं वह फिल्म वार, जोडी ब्रेकर्स, असंभव और लेडीज वर्सेज रिकी भेल में अपने काम के लिए जानी जाती हैं और हाल फिलाल वे अपने new serial रुद्रकाल में अपने काम के लिए सुर्ख्यों म हैं दिपानिता टेलिविजन शो हर दिल जो प्यार करेगा और पिया की घर जाना है में काम करने के बाद फेमस होने लगी उन्होंने 1997 में एक मॉडल के रूप में अपना करियर शुरू किया था दिपानिता शर्मा का जन्म 2 नमंबर 1989 को दुलिया जान आसम में हुआ था उन उन्होंने कसम से और कैसा ही प्यार जैसे टेलिविजन सीरियल में काम किया है दिपानिता ने अपनी स्कूलिंग हॉली चाइल्ड स्कूल गुहाबटी और सैंट मेरी स्कूल नहर कटिया से पूरी की है उसके बाद उन्होंने इंदरप्रस्ट कॉलेज फॉर वुमन डेली से ग्रेज़ेशन कंप्लीट किया दिपानिता मैरीड है और उनकी शादी डेली के एक बिजनस्मेन दिलशेर से अत्वाल से हुई है दिपानिता ने अपने करियर की शुरुआत ऐस अ मॉडल की थी वह कई मॉडलिंग इवेंट्स का हिस्सा रही उन्होंने 1998 में मिस इंडिया स ग्लैमर इंडिस्ट्री में पहचान हासिल की वह इस ब्यूटी पीजन की टॉप फाइब फाइनल कंटेस्टर में से एक थी और इस दोरान उन्हें मिस फोटेजैनिक का किताब भी मिला दिपानिता ने अपने अक्टिंग करियर की शुरुआत बॉलिवूड फिल्म 16 में भी काफी अक्टिव है वे पांस सालों के लिए ब्रिगेट वॉचेस और जूलरी का ब्रैंड फेस रह चुकी है और एम्टीवी के एक टेलेविजन शो एम्टीवी मैकिंग दग कट की जज भी रह चुकी है दिपानिता ने कई एडवर्टीसमेंट में भी काम किया है ज साथ टेलेविजन पर वापसी करने के लिए तयार है दिपानिता स्टार प्लस पर आने वाले सीरिल रुद्रकाल में एक बीसीपी ऑफिसर की पत्नी गायतरी चितोड़ा की भूमी का निभा रही है यह सीरियल हाली में स्टार प्लस पर रिलीज हुआ है और हर साटड़े संदे को रात आट बजट अलिकास किया जाता है तो दोस्तों ये थी एक्ट्रेस दिपानिता शर्मा की लाइफ से जुड़ी कुछ खास बातें उमीदे आपको वीडियो पसंद आई होगी अपने व्यूज हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं साथ ही वीडियो को लाइ